Samsung Galaxy F22 को भारत में 6 जुलाई 21 को लॉन्च करने की घोषणा की गई थी और 12,499 रुपीज़ में 13 जुलाई को सेल के लिए सैमसंग ऑनलाइन स्टोर, फ्लिपकार्ट और चुनिंदा रिटेल स्टोर पर अवेलेबल हो चुका है। Samsung F22 का सबसे बड़ा कंपटीटर Redmi Note 10 है, जो मार्च महीने की शुरुआत में 12,000 रुपीज़ में लॉन्च किया गया था, लेकिन फिलहाल 12,999 रुपीज़ में सेल के लिए अवेलेबल है। Redmi Note 10 को दो स्टोरेज कॉन्फ़िगरेशन में खरीदा जा सकता है। Four G B RAM plus sixty four G B storage variant की प्राइस twelve thousand nine hundred ninety nine rupees और six G B RAM plus one twenty eight G B storage variant की प्राइस fourteen thousand nine hundred ninety nine rupees में खरीदा जा सकता है। दूसरी ओर Samsung Galaxy F22 को भी दो स्टोरेज वेरिएंट में खरीदा जा सकता है। Four G B RAM plus sixty four G B storage variant की प्राइस twelve thousand four hundred ninety nine rupees और six G B RAM plus one twenty eight G B storage variant की प्राइस fourteen thousand four hundred ninety nine rupees रखी गई है। लेकिन इंट्रोडक्टरी ऑफर के तौर पर थाउजेंड रुपीज़ का इंस्टेंट डिस्काउंट का लाभ अभी आप उठा सकते हैं। तो four G B plus sixty four G B variant को eleven thousand four hundred ninety nine rupees आप Samsung F22 को खरीद सकते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rakesh और आप देख रहे हैं Rakesh Tech. दोनों ही स्मार्टफोन मैट फिनिश के साथ पॉलीकार्बोनेट बैक डिज़ाइन के साथ आते हैं, तो स्क्रैच आने की संभावना ज़्यादा रहती है, तो आप केस लगाकर यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। Samsung F22 एक square quad rear camera module को सपोर्ट करता है, जिसे बैक कवर के ऊपर बाईं ओर रखा गया है। Samsung F22 दो आकर्षक कलर डेनिम ब्लू और डेनिम ब्लैक कलर ऑप्शन में अवेलेबल है। Redmi Note 10 अनोखा rectangular quad rear camera module को सपोर्ट करता है, जो बैक कवर के ऊपर बाईं ओर रखा गया है। Redmi Note 10 को तीन आकर्षक colour shadow black, aqua green और फ्रोस्ट वाइट जैसे कलर ऑप्शन में खरीदा जा सकता है। Redmi Note 10 का थिकनेस 8.3 mm है, जो इसे स्लिम बनाता है और उसका वेट 179 ग्राम है, जो इसे सुपर लाइट बनाता है। जबकि Samsung F22 का थिकनेस 9.4 mm है और उसका वेट 203 ग्राम है, जो इसे थोड़ा भारी लगेगा क्योंकि इसमें 6000 mAh की मैसिव बैटरी जो मिलती है, जबकि Redmi Note 10 में 5000 mAh की बैटरी मिलती है और 33 वाट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है, जो बैटरी को लगभग 74 मिनट्स में फुल चार्ज कर सकता है। जबकि Samsung F22 में 15 वाट का चार्जर बॉक्स में आता है, जो फ़ोन को चार्ज करने में लगभग दो घंटा लगाएगा। हालांकि Samsung F22 25 वाट के चार्जिंग को सपोर्ट करता है। अगर आपको फास्ट चार्जिंग चाहिए तो आपको उसको अलग से खरीदना होगा। 6000 mAh की मैसिव बैटरी काफ़ी लंबा बैकअप आपको दे सकती है। दोनों ही स्मार्टफोन में 6.4 इंच का सुपर एमोलेड स्क्रीन का सपोर्ट दिया गया है। Redmi Note 10 में Resolution two four double zero into one zero eight zero pixels, brightness peak eleven hundred nits और 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला F H D plus display मिलता है, जिसमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का स्क्रीन प्रोटेक्शन दिया गया है। जबकि Samsung F22 में resolution seven twenty into one six double zero pixels, six hundred nits का ब्राइटनेस और 90 हर्ट्ज का फास्ट रिफ्रेश रेट वाला एच डी प्लस डिस्प्ले मिलता है। ऐसा कहा जाता है कि कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का स्क्रीन प्रोटेक्शन दिया गया है, जो सैमसंग की वेबसाइट पे कहीं मेंशन नहीं है। Samsung F22 में आपको इन्फिनिटी यू कट में 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है, जबकि Redmi Note 10 में सेंटर पंच होल डिस्प्ले में 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। Redmi Note 10 और Samsung F22 एक समान कैमरा कॉन्फ़िगरेशन के साथ आते हैं। Redmi Note 10 में 48 मेगापिक्सल का क्वाड रियर कैमरा सेटअप दिया गया है, जहां प्राइमरी लेंस सोनी का I M X five eight two lens है। 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया गया है। रेयर कैमरा फीचर में portrait mode, panorama, time lapse, pro mode, night mode, ultra wide angle, distortion correction, custom watermark, document mode, HDR, AI scene detection, time burst, Google Lens, AI watermark, movie frame, pro color और बहुत कुछ शामिल है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें दोस्तों। Samsung F22 में 48 मेगापिक्सल का क्वाड रियर कैमरा सेटअप दिया गया है, जहां सैमसंग का 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस है, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया गया है। रेयर कैमरा फीचर्स में HDR, night mode, digital zoom, ISOCELL technology, GM2 sensor, auto flash, face detection, touch to focus, panorama और बहुत कुछ शामिल है। दोनों ही स्मार्टफोन के कैमरा सिमिलर एक्सपीरियंस प्रदान करते हैं। परफॉर्मेंस में Samsung F22 MediaTek Helio G eighty octa core processor द्वारा संचालित है, जिसे 12 एन एम और 2 गीगाहर्ट्ज़ तक देखा जा सकता है। यह एक स्मूथ गेमिंग एक्सपीरियंस और हाई पिक्चर क्वालिटी के लिए ARM G fifty two G P U के साथ इंटीग्रेट किया गया है। यह सिक्स जी बी तक L P D D R four X RAM type और वन ट्वेंटी एट जी बी तक E M M C five point one storage type के साथ आता है और मेमोरी वन टी बी तक माइक्रो एस डी कार्ड स्लॉट के माध्यम से एक्सपांडेबल है। Redmi Note 10 11 N M two point three gigahertz octa core वाला six seven eight Snapdragon प्रोसेसर से संचालित है, जिसे एड्रीनो 612 के साथ इंटीग्रेट किया गया है। यह स्मार्टफोन सिक्स जी बी तक L P D D R four X RAM type और वन ट्वेंटी एट जी बी तक U F S two point two flash storage type के साथ उपलब्ध है, जिसमें रीड और राइट की स्पीड ज़्यादा मिलेगी। स्टोरेज पाँच सौ बारह जी बी तक माइक्रो एस डी कार्ड स्लॉट के माध्यम से एक्सपांडेबल है। Redmi Note 10 का अंतुतु स्कोर 2.2 लाख के आसपास आता है, जबकि Samsung F22 का अंतुतु स्कोर 2 लाख के आसपास आता है। दोनों ही स्मार्टफोन के प्रोसेसर इस प्राइस पॉइंट पर दमदार है और दोनों ही फ़ोन कॉम्पिटिटिव परफॉर्मेंस और मीडियम गेमिंग एक्सपीरियंस प्रदान करते हैं। Redmi Note 10 Performance में थोड़ा बेहतर रहेगा। दोनों ही स्मार्टफोन का ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रॉयड 11 पर आधारित रहेगा। Samsung F22 में वन you I core 3.1 support करेगा, जबकि Redmi Note 10 में एम आई यू आई 12 सपोर्ट करेगा। दोनों ही स्मार्टफोन में आपको थोड़े ब्लॉटवेयर मिलेंगे, लेकिन आप उसे अनइंस्टॉल कर पाओगे। कस्टमाइजेशन दोनों ही फ़ोन में आपको अच्छे मिलेंगे, बट Redmi Note 10 में एम आई यू आई 12 का थोड़ा हैवी एक्सपीरियंस आपको मिल सकता है। ज़्यादा सिक्योर एक्सपीरियंस के लिए आप Samsung F22 को प्रीफर कर सकते हैं। दोनों ही स्मार्टफोन में डेडिकेटेड सिम स्लॉट मिलता है, जिसमें आप सिम वन, सिम टू और एस डी कार्ड इंस्टॉल कर सकते हैं। दोनों ही स्मार्टफोन में टू जी, थ्री जी, फोर जी को सपोर्ट करते हैं। दोनों ही स्मार्टफोन टाइप सी पोर्ट और three point five M M headphone jack मिलता है, जबकि Redmi Note 10 में एक्स्ट्रा फीचर में हमेशा की तरह आयर ब्लास्टर मिलता है, जिसमें कोई भी टीवी, एसी जैसे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को रिमोट कंट्रोल एम आई ऐप के द्वारा आप कर सकते हैं और स्टीरियो स्पीकर मिलता है, जबकि Samsung F22 के एक्स्ट्रा फीचर में सैमसंग पे मिनी का सपोर्ट आपको मिलता है। दोनों ही स्मार्टफोन में साइड फिंगरप्रिंट स्कैनर और फास्ट फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलता है। दोनों ही स्मार्टफोन में सारे basic sensor, accelerometer, gyro sensor, geomagnetic fingerprint sensor, proximity sensor, ambience light sensor, e compass available है। Samsung F22 आपको Redmi Note 10 की कंपैरिजन में आज की डेट में इंट्रोडक्टरी ऑफर के तहत पंद्रह सौ रुपीज़ सस्ता मिलता है। तो Samsung F22 का सिक्स थाउजेंड एम एच की मैसिव बैटरी का सपोर्ट, 90 हर्ट्ज़ का fast screen refresh rate, super AMOLED H D plus display, Samsung mini pay का सपोर्ट और सैमसंग की बड़ी ब्रांडिंग चाहिए तो आप डेफिनेटली Samsung F22 को प्रीफर कर सकते हैं। और अगर आपकी priority fast 33 watt charging, super AMOLED 60 hertz refresh rate वाला full H D plus display, I R blaster, stereo speaker, higher pixel density, faster storage type, light weight और फास्ट परफॉर्मेंस का सपोर्ट चाहिए, जो आप पंद्रह सौ रुपीज़ ज़्यादा देकर खरीद सकते हैं, तो आपको Redmi Note 10 के साथ जाना चाहिए। आपको क्या लगता है दोस्तों, आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। यह दोनों स्मार्टफोन के कौन से फीचर आपको अच्छे लगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा के ऑल कीजिए ताकि ऐसी ही इन्फॉर्मेशन से भरी बेहतरीन वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, तो जल्दी से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, मज़े में रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये गुड बाय।